अब हम आगे इस वीडियो में सीखेंगे कि मात्राओं के साथ शब्दों को पढ़ा कैसे जाता है। अब इसको हम पढ़ेंगे का। कोई भी बच्चा इसको क नहीं बोलेगा और ना ही क जोड़ आ बोलेगा। इसको पढ़ेंगे का। अब अगर मैं इसमें न लगाती हूँ तो ये बन जाएगा का न, कान। आगे चलते हैं। ये है बा। अब इसके बाद मैंने लगाया द, तो ये बन गया बाद। इसके बाद मैंने लगाया अक्षर ल, तो ये बन गया बादल। आगे चलते हैं। ये है चा। चा में मैंने लगाया व, तो ये बना चाव। और जब मैंने इसके पीछे ल लगाया तो ये बन गया शब्द चावल। अच्छे लगते हैं ना खाने में? मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं। अब आगे है अक्षर स के साथ मैंने आ की मात्रा लगाई तो ये बन गया सा। अब इसके साथ मैंने लगाया ग, तो ये बना साग। सर्दियों में खाते हैं ना हम। और आखिर में मैंने इसके साथ जोड़ दिया र, तो ये बन गया सागर, सागर।